कल रात मैं अपनी बेटी को एक कहानी सुना रहा था आप सुनेंगे तो जी ऐसा था कि एक तरफ वानरों की सेना थी और दूसरी तरफ थी लंका और दोनों की बीच में महा समुदर अब वानर सेना बड़े-बड़े पत्थर उठाकर समुदर बें डाग गए थी राम सेतु का निर्मान कर सीता महिया को वापस जोलाना था प्रभू श्री राम किनारे पर खड़े सब कुल देख रहे था तब ही उनकी नजर बड़ी एक गिलैरी पर गिलैरी जो थी वो पानी में जाती थी फिर किनारे पर आती रेत में लोट जाती थी फिर राम सेतु के पत्त्रों की जाती और फिर भागती फिर से पानी में जाती फिर रेत में फिर पत्रों के राम जी को अश्चरे हुआ कि यह हो क्या रहा है वो गिलैरी के पास के पुचा तुम गिलैरी कर क्या रही है गिलेरी ने जवाब दिया कि मैं अपने शरीर को गीला करती है उस पर रेत लपेट दिया और पत्रों के बीच की जो दरारे हैं उसको भरती हूँ राम सेतु के निर्मान में मैं भी अपना चोटा सा योगदान दे रही हूँ आज बारी हमारी आयोध्या में हमारे शरी राम के भव्य मंदर का निर्मान शुरू हो चुका है हम मैंसे कुछ वानर बने कुछ गिलेरिया बने और अपनी अपनी शमता के अनुसार योगदान देकर एतिहासिक भव्य राम मंदर बनाने में साज्यदार मैं खुद करता हूं शुरूबात मुझे विश्वास है कि आप भी मेरे साथ जुडेंगे ताकि आने वाली पीडियों को इस भव्य मंदर से मर्यादा पुर्शोतन राम के जीवन और संदेश पर चलने की प्रेर नाम मिलती रहे। जैश्री रहे।